जुम्मा इबादत का दिन न होकर आतंक का दिन होता है। जुम्मे के दिन जिस मस्जिद से तकरीर के बाद दंगा होता है, उस मस्जिद को बुलडोजर से ध्वस्त कराया जाए।
नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. मैं इस देश के साथ हूं। मैं कुवैत, ईरान या किसी भी देश से भारत माफी मांगे, भारत सरकार माफी मांगे, मैं इसके खिलाफ हूं। मैं भारत के साथ हूं, मैं भारत की संप्रभुता के साथ हूं, मैं भारत के संविधान के साथ हूं, मैं भारत के प्रधानमंत्री के साथ हूं। लेकिन माफ कीजिएगा, मैं bjp के साथ नहीं हूं, मैं आरएसएस के साथ नहीं हूं, मैं NUPUR शर्मा के साथ नहीं हूं, मैं नवीन कुमार जिंदल के साथ नहीं हूं, मैं आरएसएस के उन तमाम आरएसएस bjp के उन समर्थकों के साथ नहीं हूं जो दिन भर, जिनकी पूरी राजनीति मुसलमानों को गाली देना, एक धर्म विशेष को गाली देना, एससी एसटी ओबीसी को आरक्षण खत्म करना और जाति के नाम पर उपद्रव फैलाना है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. सोचिए, कहां bjp समर्थक कह रहे थे कि प्रधानमंत्री का डंका बज रहा है, कहां bjp समर्थक कह रहे थे कि modi जी का पूरी दुनिया में नाम है, कहां bjp आरएसएस के लोग कह रहे थे कि दुनिया थर-थर कांपती है। मैंने कहा था ना कि प्रधानमंत्री modi प्रधानमंत्री के तौर पे फेल हैं, बायलैटरल रिलेशनशिप, द्विपक्षीय संबंध के बारे में फेल हैं, फॉरेन पॉलिसी फेल है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये इस देश के एक बड़े जानकार सुब्रमण्यम स्वामी कह रहे हैं। और साफ हो गया है कि bjp और आरएसएस की करतूतों की वजह से आज कुवैत हो, इराक हो, ईरान हो या कतर हो, ऐसे देश हमें आंख दिखा रहे हैं। मैं अपने देश के साथ हूं, मैं इस देश के प्रधानमंत्री पद के साथ हूं, लेकिन मैं bjp आरएसएस के साथ नहीं हूं। मैं फिर कह रहा हूं, NUPUR शर्मा पर कार्रवाई होनी चाहिए, नवीन कुमार जिंदल पर कार्रवाई होनी चाहिए। और सोचिए, हर उस शख्स पर कार्रवाई होती जो इस देश में जाति और धर्म के नाम पर अत्याचार कर रहे हैं। हम लोग लगातार किस बात के लिए लड़ रहे हैं? जातिवाद को खत्म करने के खिलाफ। इस देश में मुझे रोज सौ कॉल आते हैं, एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के लोगों के साथ हिंसा होती है, उनके साथ रेप होता है, मारपीट होती है, बदसलूकी होती है, बदतमीजी होती है। ये करने वाले कौन लोग हैं? जाति के नाम पर जो हिंसा करते हैं वही मुसलमानों से धर्म के नाम पर हिंसा करते हैं, वही क्रिश्चियनों से धर्म के नाम पर हिंसा करते हैं, वही सिखों से नफरत करते हैं, वही इस देश में जाट, गुर्जर, मराठा, पटेलों से नफरत करते हैं। और इनको पहचानने की जरूरत है। और ये जो नफरत के बीज बो रहे हैं वो आरएसएस और bjp के एजेंट हैं। ये NUPUR शर्मा और नवीन कुमार जिंदल से साफ होता है।
तो सोचिए, भारत एक शानदार देश है, बड़ा देश है, शक्तिशाली देश है, लेकिन कुछ लोगों की वजह से बदनामी हो रही है। लेकिन भारत सरकार को माफी मांगने की जरूरत नहीं है, भारत सरकार को किसी के सामने झुकने की जरूरत नहीं है, हमें किसी पाकिस्तान, कुवैत, ईरान की सलाह की भी जरूरत नहीं है। लेकिन हां, जो हमारे घर में बैठे हैं, जो भारत की एकता को तोड़ना चाहते हैं, भारत की अखंडता को तोड़ना चाहते हैं, जो भारत के भाईचारा को खत्म करना चाहते हैं, जो भारत में जाति और धर्म के नाम पर नफरत बो रहे हैं, उनको सबक सिखाने की जरूरत है और उनको जेल भेजने की जरूरत है। रतन लाल के साथ क्या हुआ था आप सोचिए। इस देश में कानून है, सभी धर्मों का सम्मान करना है, लेकिन आपको एक चीज समझना पड़ेगा कि जैसे मैं जिस धर्म में हूं और उस धर्म का मैं पीड़ित हूं, तो मैं अपने धर्म के खिलाफ बात कर सकता हूं, उस पर सवाल उठा सकता हूं, मैं उसकी आलोचना कर सकता हूं, बशर्ते जिस धर्म में मैं हूं ही नहीं, मुझे उससे क्या लेना देना है, सवाल ये पैदा होता है। तो चलिए वो तमाम पोस्ट दिखाता हूं, देखते हैं कि जिस तरह से प्रोफेसर रतन लाल जो खुद हिंदू हैं, उन्होंने धर्म की आलोचना भी नहीं की थी, लेकिन उनको गिरफ्तार किया गया था क्योंकि वो शेड्यूल कास्ट से हैं। इस देश में तमाम उमर खालिद, खालिद सैफी, मीरान हैदर, शर्जील इमाम को इसलिए गिरफ्तार किया गया है क्योंकि वो मुसलमान हैं। इस देश में प्रशांत कनौजिया और National Dastak को इसलिए टारगेट किया जाता है क्योंकि हम लोग S C, S T, O B C minority के लोग हैं और शोषित वंचित समाज की आवाज़ उठाते हैं। लेकिन आज पूरी दुनिया के सामने आरएसएस और bjp ने इस देश का नाम खराब किया है, देश को शर्मसार किया है और इस देश से इनको माफी मांगनी चाहिए। इस देश की प्रधानमंत्री पद की गरिमा को भी खराब किया है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि कभी कतर, ईरान, इराक जो हमारे अच्छे दोस्त थे, पूरा मिडिल ईस्ट जहां हमारे लाखों लोग नौकरी करते हैं, आज हमारे सामान का बायकॉट हो रहा है इस नवीन जिंदल और नुपुर शर्मा की वजह से। क्या भारत के लोग जो आरएसएस और bjp के समर्थक हैं वो तेल का बहिष्कार करेंगे जो कल तक फुलझड़ी का बहिष्कार करते थे, चाइनीज फुलझड़ी का, जो ऐप को बंद कर देते थे, वो करेंगे तेल का बहिष्कार? आप सोचिए आपने देश को किस मुहाने पर खड़ा कर दिया है। ये भारत का सम्मान का मामला है, इनको जेल में डाल देना चाहिए। ये सब धर्म के नाम पर नफरत फैलाते हैं और इसलिए मैं कहता हूं कि socialmedia ही सच्चा मीडिया है, socialmedia ही bahujanmedia है। और मैं एक लिस्ट जारी करूंगा कि कौन लोग हैं जिनके सह पर ये सब हो रहा है। तवलीन सिंह ने लिखा है, Nupur Sharma is not heroine that need support. Nupur Sharma कोई ऐसी हीरोइन नहीं है, कुछ ऐसा काम नहीं किया है कि उसकी सपोर्ट होना चाहिए। विनोद कापरी आगे लिखते हैं, अपने प्रवक्ताओं को ओछी हरकत, कलंकित बयान और नफरती भाषणों को प्रश्रय देने और भारत का अपमान करने के लिए पूरे देश से माफी मांगनी चाहिए। ईरान, कुवैत, कतर के बाद सऊदी अरब, <clears throat> शर्मनाक है ये सब, भारत का इतना अपमान कभी नहीं हुआ।
सोचिए देश को किस मुहाने पर इन लोगों ने खड़ा कर दिया है। और bjp कह रही है फ्रिंज एलिमेंट है नुपुर शर्मा। नुपुर शर्मा की तस्वीरें एक एक मंत्री के साथ है। ये देखिए, विदेश मंत्री के साथ है, गृह मंत्री के साथ है, प्रधानमंत्री के साथ है। वो bjp की नेशनल प्रवक्ता हैं। आप सोचिए। और ये देखिए क्या लिख रहे हैं लोग। ये ये एक महिला का सुनिए, ये किस तरह से कह रही है कि फ्राइडे को जो जुमे का नमाज होता है वो आतंकी आतंकी आ, आ, कोशिश है। ये सुनिए।
जुम्मा इबादत का दिन न होकर आतंक का दिन होता है। इस दिन इबादत के नाम पर जो भीड़ एकत्र कराई जाती है उसका उद्देश्य इबादत न होकर अन्य धर्मों के व्यक्तियों का कत्लेआम, आगजनी, लूटपाट, छेड़छाड़ आदि होता है। अतः जनहित में हिंदू महासभा आपके समक्ष निम्नलिखित मांगे उपस्थित करती है। पहली, जुम्मे की नमाज के दिन छोटी मस्जिदों में 10 एवं बड़ी मस्जिदों में 25 से अधिक व्यक्तियों के एकत्र होने पर प्रतिबंध लगाया जाए, यानी सामूहिक नमाज पर तत्काल प्रभाव से प्रतिबंध लगाया जाए। जुम्मे के दिन वैमनस्यता फैलाने एवं राष्ट्र विरोधी तकरीरें देने वाले मौलानाओं एवं मुफ्तियों के खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के अंतर्गत कार्रवाई तुरंत अमल में लाई जाए। जुम्मे के दिन, तीसरी मांग है हमारी, जुम्मे के दिन जिस मस्जिद से तकरीर के बाद दंगा होता है उस मस्जिद को बुलडोजर से ध्वस्त कराया जाए।
bjp प्रवक्ताओं की हैसियत, नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल ने पैगंबर मोहम्मद के लिए अभद्र भाषा के इस्तेमाल के 10 दिन बाद bjp ने कार्रवाई की है, लेकिन सरकार और पुलिस ने क्या किया? क्या सरकार की नज़र में अपराध नहीं है? बराबर का अपराध है। टाइम्स ग्रुप पर भी बनता है गिरफ्तारी कब तक? इन लोगों को सबक सिखाना पड़ेगा। सूर्य प्रताप सिंह कहते हैं, है हिम्मत, अरब देशों ने भारत की वस्तुओं का बॉयकॉट किया है, भारत उनकी कर दे। है हिम्मत या फिर माफी मांगने के सिवाय कोई चारा नहीं। कमबख्तों ने शर्मसार कर दिया देश को। सोचिए, गलती आरएसएस की है, गलती bjp की है, नुपुर शर्मा की है, नवीन जिंदल की है, और आज शर्मसार भारत को होना पड़ रहा है, देश को होना पड़ रहा है। मैं कहता हूं ना, ये लोग देश के असली दुश्मन हैं, ये देश के भाईचारे का दुश्मन है। ये ये समझने की कोशिश कीजिए। इसलिए उमाशंकर सिंह लिखते हैं, समय रहते नहीं चेता गया और इस लापरवाही ने 20 करोड़ के साथ 2 अरब को खड़ा कर दिया। अब भी वक्त है नफरत पर लगाम लगाने का। 2 अरब लोग मुसलमान हैं इस दुनिया में जो इस्लाम को मानते हैं। पूरा साउथ ईस्ट एशिया बुद्धिस्ट को मानता है, पूरी दुनिया में क्रिश्चियनिटी है। आप सिर्फ 20 करोड़ हैं, उसमें भी आपने जातियों में बांट रखा है देश को। आप एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी को मंदिर नहीं जाने देते हैं, साथ बैठ के खाना नहीं खाने देते हैं, आप उनके आरक्षण का विरोध करते हैं, आप उनको पुजारी नहीं बना सकते हैं, आप आपस में इतने बटे हुए हैं और आप चले हैं मुसलमानों से लड़ने। आपने देश को शर्मसार किया है। कतर के सहायक विदेश मंत्री का कड़ा बयान, कहा अगर आधिकारिक और व्यवस्थित तरीके से इसे नहीं निपटाया गया तो भारत में इस्लाम के खिलाफ संगठित तरीके से फैलाई जा रही नफरत को दुनिया के दो अरब आबादी को जानबूझकर किया जा रहा अपमान हो जा, माना जाएगा। पैगंबर मोहम्मद पर अभद्र टिप्पणी के बाद Saudi Arab, Kuwait, Bahrain India product सभी स्टोर से बाहर हटाया गया है। सोचिए मीडिया क्या कर रही है। कुछ मीडिया एक आपराधिक समूह को बार बार बिश्नोई गैंग बता रही है। यह भी समझिए, भारत दुनिया भर के अलग थलग पड़ने वाले पॉइंट ऑफ द रिटर्न के मुहाने पर है। ये सोचिए किस तरह की चीजें चल रही है। हालात तभी सुधर सकते हैं जब नरेंद्र modi प्रधानमंत्री का दायित्व का पालन करें, नफरत के खिलाफ बयान देंगे, एक एक फ्रिंज एलिमेंट को पार्टी और सरकार से बाहर करेंगे जिसकी उम्मीद न के बराबर है। ये कौन लोग थे? शमशान कब्रिस्तान का शुरुआत हुआ, कपड़े की पहचान, शाहीन बाग को झटका दो, गोली मारो, कौन बोला था? तमाम नफरती स्वभाव पर कौन चुप रहा? सच यह है कि नरेंद्र modi नरेंद्र modi ने पिछले आठ सालों में अपनी पूरी पार्टी आधी से ज्यादा सरकार को फ्रिंज एलिमेंट में तब्दील कर दिया है। आज पूरी दुनिया में हमारे देश की बदनामी हो रही है और आज देश को इन फ्रिंज एलिमेंट की वजह से माफी मांगने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, इन पर कार्रवाई हो। सोचिए आप, ये, ये इस तरह के चीज़ें कर रहे हैं ये लोग, इनके ऊपर बड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। अगर कार्रवाई नहीं होती है तो समझिए क्या होगा। मनीष सिसोदिया ने लिखा है, इतने छोटे-छोटे देशों की भारत जैसे महान देश को आंख दिखाने की हिम्मत हो गई। modi जी और भाजपा ने देश का क्या हाल कर दिया। आज हर भारतवासी बेहद पीड़ित है, दुख की कोई सीमा नहीं है। सोचिए आप, ये देखिए bjp, bjp की राष्ट्रीय प्रवक्ता पाप करे, देश का नाम बदनाम करे और माफी मांगे भारत नहीं। जेपी नड्डा जी आप माफी मांगो। amit shah का कर्तव्य है कि राष्ट्र का सिर नीचे करने वाले प्रवक्ता पर मुकदमा करने का आदेश दिल्ली पुलिस को दे। आप सोचिए इस तरह की चीजें हो रही है इस देश में और इसके लिए कौन लोग दोषी है, मेन दोषी है, उसका भी पर्दाफाश करूंगा, उसका भी बताऊंगा कि ये कौन लोग हैं जिन्होंने देश को बदनाम कर दिया है, इस देश को शर्मसार कर दिया है और इन पर कार्रवाई करने की जरूरत है। नहीं अगर कार्रवाई होगी तो ये देश में और बढ़ाएंगे जाति और धर्म का नफरत। अपने देश के लोगों का विरोध कर रहे थे तो कुछ नहीं किया, अरब देशों में विरोध शुरू हुआ तो पार्टी से निकाल फेंका, अपने नागरिकों की सुन लेते तो इतनी भद्द नहीं पिटनी। रणविजय सिंह ने लिखा, असल में तो एंकर साहिबा को भी माफी मांगनी चाहिए, सब उन्हीं का किया धरा है। तो ये समझिए आप, hindu धर्म के ठेकेदार और मुस्लिम धर्म के ठेकेदारों को टीवी डिबेट से बैन किया जाना चाहिए। आज पूरे देश का नाम खराब हो रहा है। एक आदमी है जो NUPUR शर्मा के साथ खड़ा है, उस शख्स को पहचान ले, इसका नाम है अशोक पंडित। ये कह रहा है कि मैं NUPUR शर्मा के साथ हूं। प्रतीक सिन्हा ने लिखा है, the other side of the story is that tomorrow when a poor Muslim सोचिए, गरीब मुसलमानों की हत्या हो रही है, पूरी दुनिया में खामोशी है, लेकिन जब इस्लाम की बात आई तो पूरी दुनिया एक हो गया। इसलिए मैं कह रहा हूं कि भारत के मुसलमानों को भी समझना पड़ेगा कि आपको भारत के साथ रहना है, भारत की संप्रभुता के साथ रहना है, भारत के संविधान के साथ रहना है। कोई ऐसी बात नहीं कहनी है जिससे भारत की अखंडता को चोट पहुंचे। कुछ हैं ऐसे धर्म के ठेकेदार बैठे हुए जो टीवी पर पाँच हज़ार रुपए के लिए नफरत फैलाते हैं। और ये रूबिका लियाकत, फैसला नहीं लिया तो रोना लगा, रोने लगा था रुदाली गैंग का, फैसला ले लिया तो रोने लगा, रोना जारी रहेगा। ये रूबिका लियाकत सबसे ज़्यादा ईरान, कतर, कुवैत जैसे मुल्क ने भारतीय राजदूतों को तलब किया। भारत सरकार ने bjp के ही पूर्व वक्ताओं को फ्रीज, फ्रीज एलिमेंट यानी सामाजिक तत्व कह दिया है। NUPUR शर्मा को सस्पेंड करने से काम नहीं चलेगा, आपराधिक मामला दर्ज हो। टीवी डिबेट जब देश के भीतर दंगा भड़क जाए, विदेश में भारत की मिट्टी पलीत होने लगे, ravishkumar ने लिखा है। सोचिए, रोहिणी सिंह कह रही हैं किस तरह से लगातार टॉक्सिक डिबेट हो रहा है चैनलों पर। राजकिशोर कह रहे हैं प्रवक्ताओं को तो bjp इंडिया ने बाहर रास्ता दिखा दिया, मगर कुछ टीवी एंकर को तो सजा होनी चाहिए। hindu जगाने आए थे लेकिन गलती से सोते हुए अरब को जगा दिया। सौरभ शुक्ला लिखते हैं ये फर्जी बाबा और फर्जी मौलवी टीवी पर बकबक करते हैं, इसी का नतीजा है कि समाज की शांति बिगड़ रही है। दिलीप मंडल लिखते हैं आगे, ये है फ्रिज एलिमेंट। रक्षा मंत्री जेपी नड्डा, amitshah, तमाम bjp नेताओं के साथ इनकी तस्वीरें सबके सामने आ रही है। ये bjp की करतूत है, ये आरएसएस की करतूत है और ये आपको समझना पड़ेगा। और नहीं, यशवंत सिन्हा लिखते हैं BJP national spokesperson is now fringe element, what about the party itself, the firing is unfortunately not in centre, modi has to मुमकिन है। सोचिए किस तरह से लोग, bjp is national spokesperson. इसके बाद कतर, कुवैत, ईरान ने भी विरोध दर्ज किया है। mayawati जी का ट्वीट आया है कि किस तरह से लगातार देश को सांप्रदायिक दंगे में धकेला जा रहा है और गलती करे भारतीय जनता पार्टी और माफी मांगे भारत बिल्कुल स्वीकार नहीं है। पवन खेरा ने ये वीडियो लगाया, सुन लीजिए।
भारत माफी मांगे ऐसी गलती भारत ने नहीं की है, गलती भारतीय जनता पार्टी ने की है। उसका खामियाजा देश क्यों भुगतेगा? आज प्रधानमंत्री को उनके राजधर्म के बारे में याद दिलाया जा रहा है कतर और कुवैत द्वारा। इससे ज्यादा शर्मनाक बात हम सबके लिए और क्या हो सकती है? एक प्रधानमंत्री और उसकी पार्टी ने हम सबका सर नीचे झुका दिया और भारत माफी मांग रहा है।
मोहम्मद जुबैर, और ये देखिए राज, अब एक चैनल नफरत फैलाने वाले एंकरों में से एक को सस्पेंड करे या ऑफ एयर करे तो कुछ बात बने। रोहित विश्वकर्मा, ईरान, कुवैत, कतर के बाद सऊदी अरब ने भी bjp को भी पप्पू यादव, पूरा देश कश्मीर बन गया है, मनोज झा के सब परिवार। ये बिहार की खबर है जिस पर बात करूंगा मैं बाद में। तो आज की सबसे बड़ी खबर है, पहले सांप्रदायिक जहर बोया। सुब्रमण्यम स्वामी का एक ट्वीट से खत्म करूंगा। During Modi govt eight years Bharat Mata had to hang her head in shame because we crawled before the Chinese. हम चाइना के सामने झुक गए लद्दाख में। Knelt before the Russia, Russia के सामने झुक गए। Meft before the America quad, America के सामने झुक गए। बट we did we did संगठन दंडवत साष्टांग दंड, we did साष्टांग दंडवत before the tiny Qatar, that was the priority of our foreign policy. वो कह रहे हैं कि चीन, रूस, जापान सबके सामने झुक गए, कतर के सामने भी झुकना, दंडवत प्रणाम करना पड़ रहा है। ये फॉरेन पॉलिसी की फेलियर है और ये टाइम्स नाउ सुधरने वाला नहीं है, जिसका सबसे ज़्यादा ये, ये नवीन जिंदल की फोटो लगा दिया, नवीन कुमार जिंदल के बदले नवीन जिंदल का, ये सुधरने वाला नहीं है, तो समझिए। और ये है NUPUR शर्मा, जिसके सबके साथ तस्वीरें दिलीप मंडल ने शेयर की है। तो ये है फ्रीज एलिमेंट। आप सोचिए किस तरह से bjp और आरएसएस ने इस देश का नाम बर्बाद कर दिया है। और अब दूसरे वीडियो में देखिएगा वो कौन लोग हैं टीवी चैनल एंकर और पत्रकार जो इस देश को बदनाम कर रहे हैं, जाति और धर्मों में लड़ा रहे हैं। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।